नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई कि सरकार के इन बड़े फैसलों से कर्मचारियों की सैलरी में होगी बम्पर बढ़ोतरी। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे कि सरकार कर्मचारियों के हक के लिए कौन से बड़े फैसले लेने जा रही है। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच सके। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारी की सैलरी में बम्पर बढ़ोतरी की उम्मीद जताई जा रही है। कुछ मीडिया रिपोर्ट दावा कर रही है कि सरकार फिटमेंट फैक्टर डीए में बढ़ोतरी और 18 महीने की बकाया डीए एरियर पर जल्द फैसला ले सकती है। अगर ऐसा होता है तो केंद्र सरकार के कर्मचारी की सैलरी में एक मुश्त इजाफा हो जाएगा। दोस्तों, केंद्र सरकार ने इस साल दो बार महंगाई भत्ते और महंगाई राहत में बढ़ोतरी की है। इस साल पहली बार बढ़ी हुई दर 1 जनवरी से प्रभावी हुई और दूसरी डीए में बढ़ोतरी जुलाई 2022 से प्रभाव में आई। इस बढ़ोतरी के बाद वर्तमान समय में सरकारी कर्मचारियों के डीए 38% के हिसाब से मिल रहा है। दोस्तों, डीए में कितनी बढ़ोतरी का अनुमान है वो भी हम आप बताते हैं। मीडिया रिपोर्ट की माने तो डीए और डीआर में अगले साल 3 से 5% की बढ़ोतरी हो सकती है। ऐसे में सरकारी कर्मचारियों के लिए महंगाई भत्ता 43% तक बढ़ जाएगा। यह बढ़ोतरी मार्च 2023 में हो सकती है, जो जनवरी 2023 से प्रभाव में आएगी। दोस्तों, 18 महीने के बकाया डीए एरियर पर जो फैसला है वो भी जल्द ही आएगा। कोविड महामारी के दौरान कर्मचारी के बकाया डीए एरियर को लेकर सरकार ने अभी तक कोई फैसला नहीं लिया है। यह 18 महीने का बकाया डीए एरियर है जो जनवरी 2020 से जून 2021 तक का है। ऐसे में माना जा रहा है कि सरकार बकाया डीए एरियर का भुगतान कर सकती है। दोस्तों, फिटमेंट फैक्टर भी को भी सरकार बढ़ा सकती है। दोस्तों, केंद्र सरकार के कर्मचारियों की मांग है कि फिटमेंट फैक्टर को 2.5 गुना से बढ़ाकर 3.6 गुना कर दिया जाए, यानी न्यूनतम सैलरी को अठारह हज़ार रुपये से बढ़ाकर छब्बीस हज़ार रुपये कर दिया जाए। दोस्तों, अगर सरकार नए साल के दौरान डीए फिटमेंट फैक्टर और 18 महीने के डीए एरियर पर फैसला लेती है तो कर्मचारियों की सैलरी में बम्पर बढ़ोतरी होगी। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।